Welcome back students. आज की अपनी इस वीडियो में हम cbse 2024 का क्लास ट्वेल्थ का Set 1 डिस्कस करने वाले हैं, जिसका कि Question Paper कोड 6551 है। सबसे पहले हम इसका सेक्शन ए MCQ क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, if function f R to R defined as fx is equal to x square minus 4x plus 5 is, हमें चेक करना है कि ये इंजेक्टिव या सर्जेक्टिव आपका फंक्शन है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे हम कहें कि हमारा जो फंक्शन है f जो है वो R to R defined है, यानी डोमेन भी रियल नंबर और कोडोमेन भी रियल नंबर। एंड आप यहाँ पे फंक्शन को देखें तो fx is equal to x square minus four x plus five ये फंक्शन दे रखा है। कोई भी जो फंक्शन है वो वन वन हमारा तब होता है जब हर एलिमेंट की एक यूनिक इमेज हमें मिले, तब हम फंक्शन को वन वन या फिर इंजेक्टिव आपका कहते हैं। तो यहां पर अब मान लीजिए हमने यहां से दो एक्स वन एक्स टू मान लिए। अब यहां पे एक्स वन एक्स टू हमने मान लिए, एक्स वन की इमेज होगी एफ एक्स वन और एक्स टू की इमेज होगी एफ एक्स टू। फिर हम क्या कहेंगे कि एफ एक्स वन और एफ एक्स टू दोनों इक्वल हैं, यानी दोनों एक ही हैं। और फिर हम यहाँ से रिजल्ट निकाल देते हैं कि एक्स वन और एक्स टू भी एक ही हैं, तो एक एलिमेंट की एक इमेज हो जाती है और फंक्शन हमारा वन वन हो जाता है। तो अगर हम f x one f x two मान रहे हैं और अंदर से रिजल्ट निकाल दें कि x one is equal to x two, तो हमारा फंक्शन वन वन हो जाएगा। तो फोर वन वन हम यहाँ पे कर रहे हैं, let x one comma x two belongs to R domain. Domain से दो हमने एक्स वन एक्स टू ले लिए, सच दैट कि जो एफ एक्स वन है हमारा वो एफ एक्स टू के इक्वल है। एफ एक्स वन ऐसे निकालेंगे, यहाँ एक्स वन रख देंगे, एक्स वन का square minus four x one plus five, x two का square minus four x two plus five. Five से फाइव कैंसिल हो गया, इसको इधर ले आइए, एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का square minus four x one plus four x two is equal to zero. यहाँ a square minus b square का फॉर्मूला लगाएंगे तो x one minus x two into x one plus x two, और यहाँ से माइनस का फोर कॉमन ले लेंगे तो x one minus x two is equal to zero. दोनों में से x one minus x two common ले लिया और यहाँ पे बच गया x one plus x two minus four is equal to zero. तो यहाँ से x one is equal to x two हो जाएगा, इसको जीरो के इक्वल रखेंगे और यहाँ से x one plus x two four आ गया।
हमारे पास कोई भी ऐसे दो x1 x2 नहीं है जो सेम हो और उनका एडिशन 4 हो। केवल एक केस ऐसा होता है 2 और 2, उसके अलावा हर केस के लिए ये पॉसिबल नहीं है। जैसे आप 1 लेंगे तो 1 प्लस 1 जो है वो 4 नहीं होता, तो यहाँ पे आप लिखेंगे x1 plus x2 is equal to 4, which implies x1 is not equal to x2, so f is not injective. तो जो f है हमारा वो इंजेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि अगर ये होता तो कंडीशन बनती, अब वो हमारा इंजेक्टिव नहीं हो रहा है। सो, अब हम चेक करते हैं सर्जेक्टिव, आ, सर्जेक्टिव यानी कि ऑन टू के लिए। जब यहाँ के हर एलिमेंट के लिए हमें एक प्री इमेज मिल जाए तो ऐसे फंक्शन को हम क्या कहते हैं, आपका ऑन टू फंक्शन कहते हैं। अब हम यहाँ पे फॉर ऑन टू इसको कर लेते हैं। ऑन टू के लिए हम मान लेते हैं f x is equal to y, तो यहाँ पे एफ एक्स है हमारा x square minus four x plus five is equal to y. इसको ना हम ऐसे लिख सकते हैं x square minus two into two x plus four plus one. देखिए 4 को आप लिख सकते हो 2 का स्क्वायर, यानी यहाँ हो गया x माइनस टू का स्क्वायर प्लस वन। अब देखो जो x माइनस टू का स्क्वायर है ना, ये हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू होगी। पॉजिटिव वैल्यू होने का मतलब क्या है ज़रा समझें कि भाई यहाँ पॉजिटिव और उसमें 1 ऐड कर दोगे तो 1 से बड़ी वैल्यू से जाकर ही मैप करेंगे, और यहाँ पे सारे रियल नंबर हैं तो जो आपके नेगेटिव नंबर्स हैं उनसे कोई भी जाकर के मैप नहीं करेगा, क्योंकि आप कोई भी रियल नंबर यहाँ पे रखो ये हमेशा ही आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 रहेगा। तो आप बोलेंगे negative numbers, negative real numbers do not have a pre image, कि उनकी क्या है, कोई प्री इमेज नहीं होगी। So a function is not surjective, यानी फंक्शन जो है वो आपका सर्जेक्टिव भी यहां पर नहीं है। आपने चेक करा कि जो फंक्शन है वो इंजेक्टिव भी नहीं है एंड जो फंक्शन है वो सर्जेक्टिव भी यहाँ पे नहीं आ रहा है, किसी भी कंडीशन को वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। दैट मीन्स आप ऑप्शन डी को यहाँ पर टिक करेंगे, neither injective nor surjective. After that question 2 देखिए, इफ ए हमें एक मैट्रिक्स दे रखी है is a skew symmetric matrix, then the value of two A minus of B plus C की हमें वैल्यू बतानी है। हमारे पास एक ए मैट्रिक्स दे रखी है, A is equal to A C minus one, B zero five one minus five zero, और हमें वैल्यू निकालनी है यहाँ पर, अ, two A minus of B plus C की हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पर वो कह रहा है कि A is a skew symmetric matrix. हम जानते हैं कि ए इज सिक्यू सिमेट्रिक। अब कोई भी जो मैट्रिक्स है वो सिक्यू सिमेट्रिक कब होती है? जब उसका ट्रांसपोज उसके ही नेगेटिव के इक्वल होता है, तब वो आपका सिक्यू सिमेट्रिक होती है। अब ये सिक्यू सिमेट्रिक है तो ए ट्रांसपोज जो है वो माइनस ऑफ ए के इक्वल होगा। आप ए ट्रांसपोज यहां पे निकाल देंगे, ए ट्रांसपोज करते हैं, पहली रो पहला कॉलम बन जाएगी, A C minus one B zero five one minus five zero, ये हमने रख दी ए ट्रांसपोज की वैल्यू। अब minus of A, minus of A निकालने के लिए ए के हर एलिमेंट को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहां हो जाएगा माइनस का ए माइनस का सी वन माइनस का बी जीरो माइनस का फाइव जीरो। अब ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल हैं। जब दो मैट्रिक्स इक्वल हों तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल होते हैं। आप बोल देंगे since both the matrix are equal, so जो ए है वो इक्वल होगा माइनस ऑफ ए के, इसको इधर ले आओ तो A plus A is equal to zero, यानी two A is equal to zero यहाँ पे हमें मिल गया। यहाँ पे ऐसा भी कह सकते हो कि ए जो है वो जीरो आ गया। यहाँ से बी जो है वो किसके इक्वल आ गया, माइनस ऑफ सी के इक्वल आ गया। अब उस टर्म को देखो जिसकी वैल्यू हमें निकालनी थी, that is two A minus of B plus C. Two A जो है वो जीरो के इक्वल है, माइनस बी, जो बी है वो किसके इक्वल है, माइनस ऑफ सी के इक्वल है आपका। तो यहाँ माइनस का सी प्लस का सी, यानी जीरो माइनस जीरो इज जीरो, यानी हमें इस कंडीशन से यहाँ पर two A minus of B plus C की जो वैल्यू है वो जीरो आ रही है। केवल हमें इस कंडीशन का यूज करना है सो that हम ए की वैल्यू निकाल पाएं और बी और सी के बीच में कंडीशन को यहां पर फाइंड आउट कर पाएं। इसके बाद क्वेश्चन थ्री देखिए। If A is a square matrix of order 3 such that adjoint of A का जो डिटर्मिनेंट है वो 8 है, यानी adjoint of A का डिटर्मिनेंट जो है वो 8 है, then the value of किसकी वैल्यू निकालनी है? ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे आप समझिए, हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है कि एडजॉइंट ऑफ ए का जो डिटर्मिनेंट है वो इक्वल होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन के, और यहाँ से जो एन है वो होता है ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, और ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स थ्री दे रखा है यानी एन थ्री है। तो ये वाली वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ पे इसको लिखा जा सकता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power three minus one is equal to eight, determinant of A का स्क्वायर इज इक्वल टू एट इस तरफ ले आएंगे तो ये आ जाएगा रूट एट यानी plus minus two root two. हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया। और हम ये जानते हैं कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है ना वो ए ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट के इक्वल होता है, यानी ट्रांसपोज करके डिटर्मिनेंट कर लो या डायरेक्टली आप ए का डिटर्मिनेंट कर दो, दोनों की वैल्यू इक्वल आती है। तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है तो वो इसके इक्वल होगा, that is plus minus two root two. आप चेक कर लें कौन सा ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है, दैट इज ऑप्शन डी, यानी कि प्लस का टू रूट टू आपको यहाँ पे दे रखा है, माइनस वाला ऑप्शंस के अंदर ही नहीं है, तो आप यहाँ पे ऑप्शन डी को इसके अंदर टिक करेंगे। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है, if the inverse of the matrix is this then the value of lambda. हमें दो मैट्रिक्स दे रखी हैं, दैट इज क्वेश्चन फोर। हमारे पास एक मैट्रिक्स है seven minus three minus three minus one one zero minus one zero one, और एक दूसरी मैट्रिक्स है दैट इज वन थ्री थ्री वन लैम्डा थ्री वन थ्री फोर। अब वो कह रहा है ये दूसरे दोनों ना एक दूसरे का इनवर्स हैं, और जब दो मैट्रिक्स एक दूसरे का इनवर्स होती हैं तो जो उनका प्रोडक्ट है वो किसके इक्वल होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल होता है। यानी इनका प्रोडक्ट होगा one zero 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 one zero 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 one के इक्वल। हम यहाँ पे कहें if A and B are inverse of each other then जो ए बी है वो किसके इक्वल होगा, वो आई के इक्वल होता है, दैट इज आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल होता है। अब इनका प्रोडक्ट हम यहां कर लेंगे, तो प्रोडक्ट इनका कर देते हैं seven into one is seven, minus three into one is minus three, and ये भी माइनस का थ्री, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम के साथ सेवन थ्री ज़ा twenty one minus three lambda and minus का नाइन आ गया। यहाँ पे, अ, ट्वेंटी वन माइनस का थ्री लैम्डा माइनस का नाइन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन माइनस थ्री और माइनस का ट्वेल्व आ गया है यहाँ पर। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन माइनस का नाइन, सेकेंड रो की minus one plus one plus zero, यहाँ पे आया minus three plus lambda plus zero and यहाँ पे आया minus three plus three plus zero, यहाँ पे minus one plus zero plus one, यहाँ पे minus three plus zero plus three, यहाँ पे minus three plus zero plus four is equal to one zero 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 one zero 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 one. इसको ज़रा सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी वन माइनस नाइन, ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर, अ, दैट इज ट्वेल्व, यहाँ पे आ गया twelve minus three lambda, twelve minus three lambda, okay twelve minus nine is twelve minus three lambda. यहाँ पे आ गया ज़ीरो, यहाँ पे भी आ गया जीरो और यहाँ पे माइनस थ्री प्लस लैम्डा और यहाँ पे जीरो और यहाँ पे आ गया आपका जीरो और यहाँ पे आ गया जीरो और यहाँ पे आ गया one is equal to one zero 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 one zero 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 one. ये हमारे पास यहाँ पे इक्वल आ गया और हमें यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू निकालनी है। तो लैम्डा की वैल्यू हम यहाँ पे कैसे निकाल देंगे, दोनों मैट्रिक्स हमारी इक्वल हैं और जब दो मैट्रिक्स इक्वल होना तो हमारे पास जो लैम्डा की वैल्यू है वो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को कंपेयर करने से आ जाती है। यानी ट्वेल्व माइनस थ्री लैम्डा किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के, यानी थ्री लैम्डा हो गया ट्वेल्व के और यहाँ से लैम्डा की वैल्यू हमारे पास फोर आ गई है। अब लैम्डा की वैल्यू फोर आ गई, बट यहाँ से अगर इसको कंपेयर करें minus three plus lambda is equal to one. Okay, कहीं से भी आप कंफर्म कर लें कि यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू फोर आई। कई बार ऐसा हो जाता है कि लैम्डा या फिर जो के कांस्टेंट दे रखा है उसकी दो वैल्यू आ जाती हैं। अब ऐसा भी हो सकता है दो वैल्यू आ जाएंगी तो उनमें से कोई एक ऑप्शन में वहाँ पर होगी। तो यहाँ पर तो लैम्डा की सेम ही वैल्यू आ रही है, यानी लैम्डा इज इक्वल टू फोर के लिए आप ऑप्शन को यहाँ पे कंफर्म करेंगे। नाउ क्वेश्चन फाइव देखिए, इफ हमें ये कंडीशन दे रखी है कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, तो हमें x की वैल्यू यहाँ पर बतानी है कि x की वैल्यू क्या होगी। तो x की वैल्यू को निकालने के लिए हम इन दोनों का प्रोडक्ट कर लेंगे, फिर जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स हमारे पास आएगी उस मैट्रिक्स का हम इक्वल रख लेंगे दोनों को और फिर कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को कंपेयर करेंगे और x की वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे five x minus two plus zero और यहाँ पे माइनस सिक्स प्लस एक्स, यानी यहाँ पे आ गया five x minus two. Okay, ये एक वन क्रॉस वन की मैट्रिक्स बन रही है और यहाँ पे x माइनस सिक्स, दोनों को कंपेयर कर लेंगे, x minus six is equal to five x minus two, इसको इधर ले आइए, इसको इधर ले आइए, minus six plus two is equal to यहाँ पे फाइव एक्स माइनस एक्स, यानी यहाँ बचा फोर एक्स, यहाँ बचा माइनस का फोर और x की वैल्यू आ गई माइनस वन, यानी कि आप यहाँ पे ऑप्शन ए को इसके अंदर टिक करेंगे कि ए की जो x की वैल्यू है वो माइनस वन होगी। सिक्स्थ को देखिए, find the matrix A square where जो ए है वो हमारे पास ए आई जे है एंड जो ये है एक टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है और गिवन बाई जो ए आई जे है वो हमें ये दे रखा है। अब समझें कि हमें ए स्क्वायर निकालना है तो पहले हम ए को एक टू क्रॉस टू की जनरल मैट्रिक्स मान लेंगे, A one one, A one two, A two one, A two two. General form of matrix A हमारे पास यही होती है। अब यहाँ पर ये जो अगर मुझे ये एलिमेंट्स मिल जाएं तो मैं क्या कर सकता हूं, फिर यहाँ पे इनकी वैल्यू इसके अंदर पुट करके ए निकाल लूँगा और ए की ए के साथ मल्टीप्लाई करके मैं ए स्क्वायर निकाल लूँगा जो मुझे क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है। पहला एलिमेंट आई होता है, दूसरा एलिमेंट जे होता है। वो कह रहा है मैक्सिमम ऑफ आई जे, यानी maximum of one comma one minus minimum of one comma one, यानी वन कॉमा वन में से मैक्सिमम कौन सा है, वन ही है, मिनिमम कौन सा है, वन ही है, यानी ये तो जीरो आ गया। ए वन टू आप निकालोगे तो मैक्सिमम ऑफ वन टू क्या होगा, वन और टू में थे, वन और टू में से जो मैक्सिमम है वो टू है आपका, एंड मिनिमम जो है वो मिनिमम है आपका वन, यानी यहां पे आ गया वन। इसके बाद हम अगर ए टू वन निकालें तो टू वन क्या आएगा, टू और वन में से मैक्सिमम क्या है हमारा, that is two, and minimum क्या है हमारा वन, दैट इज वन आ गया। ए टू टू हम निकालेंगे तो मैक्सिमम भी टू है और मिनिमम भी टू है, जीरो आ गया। यानी जो ए है हमारे पास, जो ए है वो क्या आ रहा है, A one one zero one zero one, और ये आ गया वन जीरो। हमें निकालना था A square, that is A into A के इक्वल होगा, तो ए को रख देंगे जीरो वन वन जीरो, फिर से ए को रखो जीरो वन वन जीरो, मल्टीप्लाई करते हैं फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम के साथ। Zero into zero is zero, one into one is one, zero into one is zero and one into zero is zero, one into zero is zero, zero into one is zero, one plus zero, यानी यहाँ पे आ गया वन जीरो जीरो वन, यानी कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमारे पास आ गया। तो ए और ए का जो प्रोडक्ट है वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनेगा, दैट मीन्स ऑप्शन सी को आप यहाँ पे टिक करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन सेवन देखिए, इफ x e की power y is equal to one, then the value of dy by dx at x is equal to one is. हमारे पास जो फंक्शन है, जो कर्व है, वो इस तरीके से दे रखा है और वो कह रहा है dy by dx निकालिए। तो हम यहाँ पे दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर देंगे on both side with respect to x। तो यहाँ तो प्रोडक्ट रूल लगेगा, फर्स्ट फंक्शन सेम, सेकंड का e की पावर y और y का dy by dx। अब e की पावर y सेम और x का हो गया वन इज इक्वल टू जीरो, इसको इधर ले आएंगे, dy by dx ये तो हो गया माइनस e की पावर y, ये मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड में आ जाएगा, e की पावर y से e की पावर y कैंसिल हो गया, तो dy by dx हमारे पास यहाँ पे आ गया माइनस का वन अपॉन एक्स, और वो कह रहा है इसकी वैल्यू हमें निकालनी है at x is equal to one, तो at x is equal to one d y by d x जो है वो क्या आ जाएगा, माइनस वन अपॉन वन, यानी कि माइनस वन इसकी वैल्यू आ जाएगी। सिंपल कुछ नहीं करना है, पहले हमें इसका डेरिवेटिव निकाल देना है, आफ्टर दैट इसके डेरिवेटिव में x is equal to one रख देंगे तो डेरिवेटिव की value at x is equal to one पे हमें मिल जाएगी। इसके बाद क्वेश्चन एट देखिए, डेरिवेटिव ऑफ e की power sine square x with respect to cos x is, हमें e की पावर साइन स्क्वायर x का डेरिवेटिव निकालना है with respect to cos x। हम इसको मान लेते हैं सम y और इसको मान लेते हैं हम सम z। तो हमें ओवरऑल यहाँ पे dy by z, y का विद रिस्पेक्ट टू z हमें यहाँ पर डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है, that is dy by dz की वैल्यू हमें यहाँ पर निकालनी है। तो इनको नाम दे देंगे हम first and second, first and this is second. Differentiating first and second with respect to, अब जिस भी वेरिएबल में ये फंक्शन दे रखे हैं ना उसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो। जैसे हमें ये x में दे रखे हैं तो x on both side, तो यहाँ पे आ गया d y by d x is equal to e की power sine square x same आ जाएगा, और फिर साइन स्क्वायर का करेंगे पावर आगे आ गई, और साइन एक्स का करेंगे तो कॉस एक्स, इसको नाम दे दो three. D z over d x निकालेंगे तो कॉस एक्स का होता है माइनस का साइन एक्स। अब आप ध्यान से देखें, यदि मैं इसको इससे डिवाइड कर दूं तो डी एक्स कैंसिल हो जाएगा, मेरे पास आ जाएगा d y by d z जो मुझे यहां पर निकालना है। तो यहां पे dividing third by fourth, d y by d x upon d z over d x, तो यहां पे क्या आ गया, ई की power sine square x two sine x cos x upon minus का साइन एक्स। तो साइन एक्स से साइन एक्स तो कैंसिल हो गया, और यहाँ पे d y by d z जो है वो माइनस का टू कॉस एक्स ई की पावर साइन स्क्वायर एक्स, ये हमारे पास इस d y by d z की वैल्यू यहाँ पे आ गई है। सिंपल, कुछ नहीं करना होता, ये भी जो भी इक्वेशन जिस भी वेरिएबल में दे रखी हैं दोनों को उस रेस, उसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दूं, फिर आपस में डिवाइड करने से हमें उनका डेरिवेटिव यहाँ पे मिल जाता है। जैसे y और z को हमने किया और dy by d z की वैल्यू यहाँ पर निकाल दी है। नाउ क्वेश्चन 9 देखिए। The function fx is equal to x by 2 plus 2 by x has a local minima at x, uh, is equal to, यानी x की किस वैल्यू के लिए जो फंक्शन है उसके पास लोकल मिनिमा होगा, यानी मतलब किस वैल्यू पर वो मिनिमम वैल्यू हमें देगा। तो हमारे पास जो फंक्शन है दैट इज यहाँ पे आ गया x by two plus two by x, तो यहाँ पे लोकल मिनिमा निकालना है। सबसे पहले हम इसका डेरिवेटिव निकाल देंगे, तो x बाई टू का तो हो गया वन बाई टू और वन अपॉन एक्स का होता है one upon x square. For critical values हम क्या कर देंगे, इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, f dash x is equal to zero, यानी one upon two minus two upon x square is equal to zero. इधर ले गए one by two is equal to two by x square, x square is equal to four, which implies x की दो वैल्यूज हमारे पास आ गई, दैट इज माइनस का टू एंड प्लस का टू। अब इन पर हमें चेक करना है कि किस पर लोकल मैक्सिमा और किस पर लोकल मिनिमम वैल्यू हमें यहाँ पर मिल रही है। अब समझें कि यहाँ पे एफ डबल डेरिवेटिव टेस्ट हम इस्तेमाल कर लेंगे। डबल डैश एक्स निकालेंगे जीरो माइनस और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का होगा minus two upon x cube, यानी कि फोर बाई एक्स क्यूब हमारे पास आ गया।
अब at x is equal to 2 हम निकाल रहे हैं, at x is equal to 2, तो f डबल डैश ऑफ 2 आप निकालेंगे तो वो 4 अपॉन 2 का cube that is 4 by eight which is greater than 0। अगर ग्रेटर देन 0 है तो आपका local minima, so x is equal to 2 is local minima. और अगर दूसरे पॉइंट पर चेक करें at x is equal to minus two, तो f डबल डैश ऑफ माइनस टू, तो यहाँ पे रख देंगे 4 अपॉन माइनस टू का क्यूब, ये नेगेटिव वैल्यू आएगी, so x is equal to minus two is local maxima. तो यानी x is equal to minus two जो पॉइंट है वो लोकल मैक्सिमा होगा। वो क्या पूछ रहा था? वो पूछ रहा था हैज अ लोकल मिनिमा। तो लोकल मिनिमा किस पे आ रहा है? x is equal to 2 पे आ रहा है। दैट मीन्स आप ऑप्शन ए को यहां पर टिक करेंगे। आफ्टर दैट क्वेश्चन 10 देखिए, given a curve y is equal to seven x minus x cube and x increases at the rate of 2 units per second, the rate at which the slope of the curve is changing when x is equal to 5 centimeter. आप समझें कि यहां पर जो क्वेश्चन 10 है इसके अंदर जो कर्व है वो दे रखा है हमें seven x minus x cube और rate of change of x, वो कह रहा है x increases at the rate, यानी dx over dt हमें 2 यूनिट्स पर सेकेंड दे रखा है। The rate at which the slope of the curve is changing, मतलब इसका स्लोप किस रेट से चेंज हो रहा होगा। अब पहले तो हमें स्लोप निकालना पड़ेगा। अब स्लोप क्या होता है? जो dy by dx होता है ना, उसी को हम क्या कहते हैं? स्लोप कहते हैं आपका। तो यहां पे इसका डेरिवेटिव कर लो, तो स्लोप जिसको हम s कह रहे हैं is equal to dy by dx, यानी seven minus three x square, ये आ गया स्लोप। इसको नाम दो फर्स्ट, आप लिख देना differentiating on both side with respect to x। ये आ गया स्लोप जिसको नाम दे रहे हैं हम s is equal to seven minus three x square. अब मुझे इस स्लोप का रेट ऑफ चेंज निकालना है, यानी फिर से डेरिवेटिव कर दो। तो यहां पे आपको अब इसका डेरिवेटिव करना होगा with respect to t, differentiating second on both side with respect to t। आप बोले सर पहले तो x के रेस्पेक्ट में किया, क्योंकि जो स्लोप होता है ना वो dy by dx होता है और रेट ऑफ चेंज हम निकाल रहे हैं with respect to the time, तो ds over dt क्या हो जाएगा?
देखिए इसका तो जीरो हो गया क्योंकि सेवन तो कांस्टेंट है, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स और एक्स का हो गया d x over d t. अब x का हो गया d x over d t, ये उसने हमें पहले ही दे रखा है। अगर इसकी ज़रूरत नहीं होती ना तो वो पहले नहीं देता, d x over d t उसने दे रखा है हमें। तो सारी वैल्यूज रख दो, x की वैल्यू उसने फाइव दे रखी है तो at x is equal to five, five रखेंगे यहाँ पे, तो d s over d t क्या आ गया, देखिए ज़रा, minus three into two into five और d x over d t दे रखा है टू। तो यहाँ पे देखिए फाइव टू ज़ा टेन, टेन टू ज़ा twenty, twenty into three is minus का सिक्सटी यूनिट्स पर सेकेंड। तो यहाँ पे ये इसका rate of change of slope आ रहा है, दैट इज ऑप्शन ए को आप यहाँ पे टिक करेंगे। आफ्टर दैट क्वेश्चन इलेवन देखिए जो इंटीग्रेशन से हमें दे रखा है। यहाँ पे है one upon x into log x का स्क्वायर। क्वाइट सिंपल क्वेश्चन है ये। आप यहाँ ध्यान से देखें तो अगर हम यहाँ log x को सब्सटीट्यूट कर दें तो one upon d, one upon x d x यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा, यानी हम यहाँ पे पुट कर देंगे, पुट कर रहे हैं हम log x को t, which implies इसका derivative one upon x, d x को हम dt लिख देंगे। One upon x d x हो गया dt और ये हो गया वन अपॉन टी स्क्वायर। ऊपर ले जाइए t की power minus two d t. Derivative क्या होता है, माइन, सॉरी इंटीग्रेशन क्या होता है, minus two plus one plus c, यानी t की power minus one upon minus one plus c, minus one upon t plus c, यानी माइनस का one upon log x plus c, ये हमारे पास i की वैल्यू आ रही है। तो केवल जैसे ही आप log x को सब्सटीट्यूट कर देंगे आपको i की वैल्यू मिल जाएगी। आफ्टर दैट क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, इंटीग्रेशन का question, minus one to one x into modulus of x d x, हमें इसका इंटीग्रेशन निकालना है। अगर हमें इस टर्म का इंटीग्रेशन निकालना है तो हमें मॉड्यूलस x को ब्रेक करते आना चाहिए कि मॉड्यूलस x को कैसे ब्रेक करते हैं। हम ये जानते हैं कि जो मॉड्यूलस x है, जब आपका x लेस देन जीरो हो, यानी अंदर से नेगेटिव वैल्यू आ रही हो, तो ये मॉड्यूलस x हमारा माइनस x में ब्रेक हो जाता है। और जब ये x greater than equal to zero होता है तो अंदर से पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, यानी ये पॉजिटिव x में ब्रेक हो जाएगा। तो इसी प्रकार से इस फंक्शन को आप ब्रेक कर लेंगे।
जब x आपका लेस देन जीरो होगा तो ये तो बन जाएगा माइनस एक्स, यानी ये बन गया माइनस का एक्स स्क्वायर। और जब x greater than equal to zero होगा तो ये बन जाएगा प्लस का x, यानी x into x is x square. अगर आप ये समझ पाए हैं तो फिर क्वेश्चन को करना कोई टफ टास्क नहीं। X लेस देन जीरो तो मॉड्यूलस x ब्रेक होता है माइनस एक्स में, x greater than equal to zero तो ये प्लस के x में, लेस देन जीरो पे माइनस एक्स हो गया तो बन गया माइनस का एक्स स्क्वायर, ग्रेटर देन जीरो पे प्लस का एक्स बन गया तो बन गया प्लस का एक्स स्क्वायर। अब हम लिमिट को ब्रेक करेंगे, माइनस वन टू वन, यानी हम इसको ऐसे लिख सकते हैं minus one to zero f x d x plus zero to one f x d x. क्योंकि अगर हमारे पास लिमिट ए टू बी दे रखी हो ना और सी उसके बीच में कोई पॉइंट हो तो ए टू सी और सी टू बी हम फंक्शन को ब्रेक कर सकते हैं। ये हमारे पास डेफिनेट इंटीग्रल्स की प्रॉपर्टी होती है। तो माइनस वन से जीरो फंक्शन क्या है, माइनस वन से जीरो, जीरो से छोटा यानी कि माइनस का एक्स स्क्वायर डी एक्स, और जीरो से वन हमारे पास है एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो ये तो हो गया, माइनस को बाहर ले लें, x cube by three minus one से जीरो, और यहां पे भी आ गया x cube by three zero to one. Zero को पुट कर देंगे तो जीरो हो गया, माइनस माइनस वन का cube upon three plus one by three minus zero. तो यहां पे आ गया माइनस माइनस वन का क्यूब इज माइनस, ये प्लस का वन बाई थ्री एंड यहाँ पे प्लस का वन बाई थ्री, ये हो गया माइनस का वन बाई थ्री प्लस का one by three that is zero, यानी आई की जो वैल्यू है वो यहाँ पे जीरो आ गई। तो केवल पहले तो हमें मॉड्यूलस एक्स को ब्रेक करना है, आफ्टर दैट लिमिट को ब्रेक कर लेना है minus one to zero, zero to one, क्योंकि फंक्शन का डबल बिहेवियर हमें यहाँ देखने को मिल रहा है कि जब x लेस देन जीरो है तो जो फंक्शन है वो माइनस एक्स स्क्वायर होता है और x ग्रेटर देन जीरो पर जो फंक्शन है वो एक्स स्क्वायर होता है। तो लिमिट को ब्रेक किया, इंटीग्रेट किया, लिमिट्स पुट की और आंसर हमें यहाँ पर जीरो मिल गया है। नाउ क्वेश्चन थर्टीन देखिए, area of the region bounded by the curve y square is equal to 4x and the x-axis and between x is equal to 0 and 1 is 0 से 1 x axis और इस कर्व के बीच में क्या एरिया बनेगा। The given curve is जो गिवन कर्व है वो हमारे पास है y square is equal to four x, यानी ये एक राइट हैंडेड पैराबोला है। एंड एक्स एक्सिस, अगर हम इसका ग्राफ बनाएं तो इस तरीके से बनता है right handed parabola. X axis ये रही and x is equal to zero ये लाइन है आपकी यहाँ पे, और x is equal to one कहीं यहाँ पे होगा। तो x is equal to zero और x is equal to one के बीच में, जीरो से वन के बीच में एक्स एक्सिस और इस कर्व के बीच में जो एरिया वो ये बन रहा है। तो रिक्वायर्ड एरिया आप कैसे निकालेंगे? रिक्वायर्ड एरिया आप निकालोगे जीरो से वन, जीरो से one y of parabola dx, यानी आप जीरो से वन तक पैराबोला के नीचे वाला एरिया निकाल देंगे तो हमें रिक्वायर्ड एरिया मिल जाएगा। तो जीरो से वन जा रहे हैं और y ऑफ पैराबोला है हमारे पास, इस तरफ ले जाएंगे तो y is equal to root four x यानी two x, two root x. Plus minus value आती है तो यहाँ पे हम प्लस वाली वैल्यू लेंगे क्योंकि हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में हैं, तो y की वैल्यू पॉजिटिव होती है, that is two root x. Two को तो बाहर ले लेंगे, x की power three by two upon three by two, इसका मतलब x की पावर वन बाई टू और one by two plus one होता है three by two, three by two. ऊपर चले जाएंगे two into two by three, x की power three by two, zero to one, यहाँ पे आ गया फोर बाई थ्री, वन की power three by two minus zero यानी फोर बाई थ्री। तो पैराबोला, एक्स एक्सिस और इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो एरिया बन रहा है दैट इज फोर बाई थ्री हमारे पास यहाँ पे बन रहा है। इसके बाद क्वेश्चन फोर्टीन्थ को आप देखेंगे तो वो क्या है, the order of the differential equation, d की power four y, d four y d x की power four minus sine d two y over d x square is equal to five. तो ऑर्डर क्या होता है, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो प्रेजेंट होता है, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को हम ऑर्डर कहते हैं। अब यहां पे हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव क्या प्रेजेंट है, यहां डबल डेरिवेटिव और यहां फोर टाइम्स डेरिवेटिव है, यानी जो ऑर्डर है वो यहां पे क्या हो जाएगा, दैट इज फोर। आप बोले सर डिग्री डिफाइंड नहीं होती, बिल्कुल, अगर साइन का angle d y by d x double derivative आ जाए तो उस केस में डिग्री नॉट डिफाइंड, बट यहां पे ऑर्डर को हम बता सकते हैं, जो ऑर्डर है वो हमारे पास यहां पे फोर होगा। अगर डिग्री पूछता तो डिग्री इज नॉट डिफाइंड हम यहां पे कहते। इसके बाद क्वेश्चन फिफ्टीन देखिए, The position vectors of P and Q are P vector and Q vector respectively. The point R divides the line PQ in the three ratio one and S is the midpoint of the line PR. The position vectors of S is. Question को समझिए, हमारे पास दो पॉइंट हैं P Q, ये दो पॉइंट हैं। वो कहता है कि यहां पर एक पॉइंट है दैट इज R, वो इस लाइन को थ्री रेशो वन में डिवाइड करता है। तो यहां पे हमारे पास पोजीशन वेक्टर ऑफ जो P है वो क्या दे रखे हैं, P vector, and position vector of Q जो है वो हमें दे रखा है Q वेक्टर। और वो कह रहा है कि यहां पर एक S पॉइंट है, there is a point S जो इस PR को, अ, इक्वल, यानी S जो है वो इसका मिड पॉइंट हो जाता है, तो ये PR को इक्वल रेशो में डिवाइड करता, वन रेशो वन में डिवाइड करता है। तो यहाँ पे S का पोजीशन वेक्टर निकालना है, तो हम यहाँ पे सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे। जैसे हमारे पास होता है कि यदि ये इस पॉइंट के A वेक्टर, ये B वेक्टर, यहाँ पे कोई C पॉइंट है जो इसको M रेशो N में डिवाइड कर रहा है, तो PV ऑफ C क्या होता है, M की यहाँ पे, N की यहाँ पे, M B vector N A vector upon M plus N when the division is internal. Internal division के केस में ये फॉर्मूला होता है। तो पहले हम पोजीशन वेक्टर ऑफ आर निकाल सकते हैं। PV ऑफ आर क्या हो जाएगा, थ्री की यहां मल्टीप्लाई, वन की यहां मल्टीप्लाई, थ्री की मल्टीप्लाई क्यू के पोजीशन वेक्टर से, दैट इज क्यू वेक्टर, यहां पे है पी वेक्टर, तो three Q vector plus P vector upon three plus one, यानी कि फोर हो गया। तो PV of R, position vector of R क्या हो गए, three Q vector plus P vector upon four हो गया। Now S is the mid point of P R, तो पोजीशन वेक्टर ऑफ एस क्या हो जाएंगे, position vector of P plus position vector of R, उसको टू से डिवाइड कर देंगे तो मुझे एस के पोजीशन वेक्टर मिल जाएंगे। जनरली यही मिड पॉइंट फॉर्मूला है, अगर आप सेक्शन से बना के देखें तो यही बनता है। ये मिड पॉइंट है, दोनों के पोजीशन वेक्टर्स का सम करो, उसको टू से डिवाइड करो तो हमें पोजीशन वेक्टर ऑफ एस मिल जाएंगे। यहाँ पोजीशन वेक्टर ऑफ, uh, पी क्या है, three Q vector plus P vector, okay P का तो पी ही है बस, पी का तो जो पोजीशन वेक्टर है वो पी वेक्टर ही है।
और पोजीशन वेक्टर ऑफ आर जो है वो हमने अभी निकाले, three Q vector plus P vector upon four और इस सभी के अपॉन में टू है। एलसीएम आ गया four, four P vector plus three Q vector plus P vector, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी तो तो पोजीशन वेक्टर ऑफ आर क्या हो जाएगा, that is four plus one is five P vector plus three Q vector and two into four हमारे पास एट आ जाएगा। तो यहाँ पे पोजीशन वेक्टर ऑफ एट हमारे पास मिल जाएगा। आप यहाँ पर पहले तो सेक्शन फॉर्मूला यूज करेंगे तो हमें पोजीशन वेक्टर ऑफ आर मिल जाएंगे। एस इसका मिड पॉइंट है तो दोनों के बीच में मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा करके हम यहाँ पर पोजीशन वेक्टर ऑफ एस यहाँ पर लिख पाएंगे। तो एस के पोजीशन वेक्टर्स जो हैं वो five P vector plus three Q vector by eight हमारे पास यहाँ पर आ जाएंगे। क्वेश्चन सिक्सटीन को जरा देखिए। The angle which the line x upon 1, y upon minus 1, z upon 0 makes with the positive direction of the y axis. The given line is, हमारे पास जो given line है वो है x upon 1, y upon minus 1 and z upon 0. अगर मैं कहूं कि इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या हैं तो वो है वन माइनस वन जीरो, इसके डायरेक्शन रेशियोज हैं। और यहां पे आप समझें, ये कोई लाइन L है, ये x एक्सिस, ये y एक्सिस, ये z एक्सिस। अगर ये लाइन L जो है वो x एक्सिस के साथ अल्फा, y एक्सिस के साथ बीटा और z एक्सिस के साथ गामा एंगल बना रही है तो L होता है कॉस अल्फा, M होता है कॉस बीटा एंड N होता है कॉस गामा, और ये L M N है डायरेक्शन कोसाइंस। और डायरेक्शन कोसाइंस के ही m मल्टीपल होते हैं डायरेक्शन रेशियोज। अब मैं आप पूछें सर आप डायरेक्शन रेशियोज क्यों बता रहे हैं? अगर दो लाइंस के बीच के एंगल हमें निकालने हैं, दो लाइंस के बीच का एंगल हमें निकालना है तो A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root of A one square B one square plus C one square A two square plus B two square plus C two square. जहां पर ये जो A one B one C one है वो पहली लाइन के डी आर्स और A two B two C two दूसरी लाइन के डी आर्स। यानी अगर दो लाइंस के डी आर्स हमारे पास हैं तो हम उन दोनों के बीच का एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं। अब पहली लाइन के डी आर्स तो हैं, दूसरी लाइन है खुद वाई एक्सिस, तो उसके लिए हमें डी आर्स निकालने पड़ेंगे। तो वाई एक्सिस अल्फा मतलब उस लाइन का एक्स एक्सिस के साथ एंगल। अब क्योंकि लाइन जो है वो वाई एक्सिस ही है तो वाई एक्सिस एक्स एक्सिस के साथ एंगल बनाती है 90 डिग्री।
बीटा होता है वाई एक्सिस के साथ एंगल। अब वाई एक्सिस अपने साथ कितना एंगल बनाती है, 0 डिग्री, और जेड एक्सिस के साथ 90 डिग्री, यानी एल हो गया कॉस 90 यानी कि 0 1 1 0, एम हो गया कॉस 0 यानी 1, एन हो गया कॉस 90 दैट इज 0। तो डीसीज हमारे पास क्या हो गए, 0 1 0, ये आ गए। मैं डीआरस की बात करूं तो इनके ही 1 मल्टीपल, ये ही उसके क्या हो जाएंगे डीआरस। आप उसे किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दें, मैंने 1 से कर दिया तो डीआरस ही क्या हो गए, 0 1 0 हो गए। अब दोनों लाइंस के डीआरस हमारे पास हैं तो इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे। So cos theta is equal to A one A two यानी 1 into 0 plus B one B two यानी minus one into one plus zero into zero upon 1 का स्क्वायर 1 माइनस 1 का स्क्वायर 1 0 का 0 इंटू में 1 0 1 0। सो कॉस थीटा यहाँ तो आ गया माइनस का 1 और यहाँ पे आ गया रूट टू। जो कॉस है वो रूट टू किस पर होता है, कॉस रूट टू होता है पाई बाई फोर पर। मुझे माइनस को अंदर ले जाना है तो एंगल को मैं पाई माइनस सब्ट्रैक्ट कर दूं, pi minus pi by four, pi होता है यहाँ पे, पाई माइनस मतलब हम कहाँ पर हैं, सेकेंड क्वाड्रेंट में। सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस होता है नेगेटिव, पाई पर नो चेंज तो कॉस आ जाएगा दैट इज पाई बाई फोर, यानी minus of cos pi by four को मैं cos pi minus pi by four लिख सकता हूं। तो यहां से आ गया cos three pi by four that is equal to cos theta. अगर इन एंगल्स की कोसाइन वैल्यू इक्वल है तो ये एंगल्स भी आपस में इक्वल होंगे, यानी उनके बीच का जो एंगल है वो हमारे पास थ्री पाई बाई फोर आ रहा है। दो काम हमें यहां पर मेजर करने हैं। पहला तो वाई एक्सिस के डीआरस आपको निकालने पड़ेंगे, क्योंकि डीआरस का ही फॉर्मूला हमारे पास होता है A one A two plus B one B two plus C one C two upon root A one square B one square plus C one square A two square B two square C two square, और थीटा उनके बीच का एंगल होता है। यदि हमें दोनों लाइंस के डीआरस पता चल जाएं तो फॉर्मूले के अंदर रख करके हम उनके बीच का एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमारा प्राइमरी टारगेट यही था कि हम वाई एक्सिस के डीआरस यहां लिख पाएं। जैसे ही हमने डीआरस लिखे, फॉर्मूले में रखते ही उनके बीच का एंगल हमें यहां पर पता चल गया है। नाउ क्वेश्चन 17 देखिए, the Cartesian equation of the line passing through the point 1 minus 3 and 2 and parallel to the line. तो हमारे पास एक पॉइंट दे रखा है, लेट से this point is A, 1 minus 3 and 2 इससे पास हो रही है एंड पैरेलल है किसके, 2 प्लस लैम्डा आई lambda J plus two lambda minus one into K. पहले तो ना इस लाइन को ही स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो। यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, टू आई और जे वाला तो है ही नहीं, माइनस का के और plus lambda I lambda J plus two lambda K cap. तो यहाँ पे D two I minus K plus lambda into I plus J plus two K. यहाँ पर ये जो वेक्टर है ना आपका, ये, ये वेक्टर इस लाइन के डीआरस वाला वेक्टर है। और हम ये जानते हैं किसी भी equation of line passing through किस पॉइंट से पास हो रही है, क्योंकि हमें उसकी कार्टेशियन इक्वेशन बनानी है, passing through A one minus three two इससे पास हो रही है and parallel to, parallel to line having, इसको नाम दे दो बेशक से B vector I plus J plus two K. तो इसके डी आर्स क्या हो गए यहाँ पे वन वन टू। ये जो आई जे और के के कॉफिशिएंट हैं ये उस लाइन के डी आर्स हैं, और जब दो लाइनें पैरेलल हो ना तो उनके डी आर्स इक्वल होते हैं। तो जो इसके डी आर्स वही उस लाइन के D Rs is given by, उसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, वो होता है x minus x one by A, Y minus Y one by B, Z minus Z one by C, उसका फॉर्मूला होता है। X one Y one Z one वो पॉइंट है जिससे वो लाइन पास हो रही है, ए बी सी उसके डी आर्स। तो x minus one, Y minus of minus three, ये हो जाएगा वाई प्लस का three, Z minus Z one is Z minus two, और डी आर्स हैं one one two, X minus one, Y plus three, Z minus two, one one two, यानी ऑप्शन डी को आप इसके अंदर टिक करेंगे। क्वेश्चन 18 हमसे क्या कह रहा है, if A and B are two event such that P A by B is equal to P B by A. P A by B जो है वो आपका P B of A by A के इक्वल है, तो क्या कंडीशन होगी? By the formula of conditional probability P A by B equal होता है P A intersection B upon P B के, P B intersection A upon P A. और हम ये जानते हैं कि पी ए इंटरसेक्शन बी जो है ना वो इक्वल होता है पी बी इंटरसेक्शन ए के, यानी ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे यहाँ पे, आप बता देना बिकॉज। तो यहां से one upon P B is equal to one upon P A, दोनों का रिवर्स कर दो तो पी ए यहाँ पे पी बी के इक्वल आ रहा है। एंड आप चेक करें तो कौन सी ऑप्शन दे रखी है, दैट इज ऑप्शन डी हमें यहाँ पर दे रखा है। इसके बाद क्वेश्चन 19 असर्शन रीजन का क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे ना असर्शन रीजन जो भी स्टेटमेंट्स हमें दे रखी हैं उन्हें हमें चेक करना है कि स्टेटमेंट सही है या गलत है। अगर दोनों सही हैं तो फिर हम चेक करते हैं कि जो आर दे रखा है वो उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है भी या नहीं है। तो आप देखें तो domain of y cos inverse x, domain of cos inverse x हमारे पास होती है minus one two one. Second वाला रेंज कह रहा है, range of cos inverse x होती है zero to pi closed interval. अब डोमेन उसने बताई है माइनस वन टू वन, यानी कि ए इज ट्रू। ए तो सही कह रहा है भाई कि इसकी जो डोमेन है वो माइनस वन टू वन होती है। सेकंड, uh, रीजन में क्या कह रहा है, the range of principal value branch y is equal to cos inverse x की जो रेंज है वो ये है, जबकि होती ये है, and r is false. Simple हो गया कि होती जीरो टू पाई है, उसने दे रखी है zero to pi minus pi by two, यानी गलत दे रखी है, तो रीजन फॉल्स हो जाएगा। A is true and R is false. After that question 20 देखिए, असर्शन क्या है, the vectors A B and C represent the side of right angle triangle. हमें ये शो करना है कि यहाँ पे चेक करना है कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स को शो करते हैं या फिर नहीं करते हैं। तो आप यहाँ समझें कि राइट एंगल ट्रायंगल मान लीजिए ये ए बी सी है, this is A B C. हमें पता है कि जब दो ट्रायंगल, जो दो वेक्टर्स हैं उनके बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। हम ये बारी-बारी चेक कर लेंगे ए बी, बी सी और ए सी के बीच में। अगर किसी में से एक का भी डॉट प्रोडक्ट जीरो आ गया तो वहाँ 90 डिग्री का एंगल है, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो हम जैसे ए डॉट बी निकालें यहाँ पे, तो ए डॉट बी हमारे पास क्या हो जाएगा, six into ten is sixty minus का फोर प्लस का forty eight is a not equal to zero. B dot C हम निकालें, ten into four is forty plus eight minus twelve which is also not equal to zero. A dot C निकालें तो six into four is twenty four minus का एट और माइनस का sixteen is equal to zero, यानी ए इज ट्रू। ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो असर्शन तो सही कह रहा है। रीजन को देखें, three non zero vectors of which none of two are collinear forms a triangle. क्या कह रहा है कि तीन नॉन जीरो वेक्टर्स हैं, उनमें से कोई भी दो आपके कोलिनियर नहीं होने चाहिए, तभी वो ट्रायंगल फॉर्म करेगा। जैसे मान लो ये एक, ये दो, अब तीसरा वेक्टर ना आप किधर भी ले लो, ट्रायंगल बन ही नहीं सकता। अगर दो वेक्टर्स कोलिनियर हो गए तो तीसरे को आप कैसे भी ले लें, ट्रायंगल फॉर्म नहीं होगा। यानी ये सही कह रहा है कि none of two are collinear, कोई भी दो कोलिनियर नहीं होने चाहिए।
And if their resultant is a zero vector, sum of vectors is equal to the third side. जैसे मैं एक ट्रायंगल ले लेता हूं, this is A B C, तो यहाँ पे A vector A B C, तो A B vector plus B C vector plus is equal to A C vector के इक्वल होता है, यानी दो का सम जो है वो थर्ड के इक्वल है आपका, तो ये बात भी सही है। And sum of their vectors is equal to the third and their resultant is a zero vector, और इन सभी का रिजल्टेंट कर लो आप, A B vector plus B C vector is equal to, यहां पे आ गया ए सी वेक्टर, इधर ले आएंगे A B vector plus B C vector minus का A C vector is equal to zero, minus यहां पर है तो क्या हो जाएगा, इसका सिंबल चेंज हो जाएगा and it will become plus का सी ए वेक्टर। अब देखिए इनका रिजल्टेंट हो गया, ऑर्डर में सम कर लिया तो इनका रिजल्टेंट जीरो आ रहा है यहाँ पे, यानी ये बात भी सही है कि दो का सम तीसरे के इक्वल है और रिजल्टेंट लेंगे तो जीरो वेक्टर, कोई भी दो कोलिनियर नहीं हो सकते, तो A is true and R is true. And R का ना कोई रिलेशन नहीं है ए के साथ, R is not correct explanation of A, R जो है वो ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो आप इस ऑप्शन को यहां पर टिक करेंगे।